विश्वास है तो व्यापार है धन्ना राम सेट का बेटा बबलू गर्मी की छुटी लगते ही रोज आकर दुकान पर बैटने लगा था दिन भर वो दुकानदारी में तो पिता जी का हाथ बटाता ही साथ में बही खाते में उधार लिखने और हिसाब रखने की जिम्मेदारी भी बबलू ने ही ले ली थी वैसे तो सब ठीक था पर बबलू को एक ग्राहक यानि शर्मा जी की बात बड़ी अचीब लगी शर्मा जी दुकान पर सामान लेने आते और बिना हिसाब पुछे मुस्कुरा कर खाते में लिखने को कह जाते चूकि अब बही खाता बबलू के हाथ में आ चुका था उसने एक छोटी सी धांदली करने की सोची वो हर बार शर्मा जी के हिसाब में 10 रुपे बढ़ा कर खाते में लिख लेता बबलू बड़ा खुश था कि किस तरह उसने शर्मा जी की मूर्कता का फायदा उठा कर अपने पिता जी की कमाई बढ़ाने में योगदान किया है एक दिन बबलू जब शहर घूमने जा रहा था तो उसने देखा कि शर्मा जी भी उसी बस में बैठे थे और उनके हाथ में बड़ा सा खाली बैग देखकर उसे समझ आ खिया कि ये खरिदारी करने जा रहे है या बबलू की भाश्या में कहे तो अपने आपको लुटवाने जा रहे है बबलू ने चुप चाप शर्मा जी का पीछा करना शुरू किया पर उसकी सोच के विपरीत उसने देखा कि शर्मा जी हर दुकान पर पूरा मोलभाव करके सामान लेते और पूरा हिसाब करने के बाद ही पैसे देते बबलू को ये बात पची नहीं उसने सारी कहानी घर आकर अपने पिता जी को सुनाई सेट धन्ना राम ने तब अपने बेटे बबलू को समझाया बेटा शर्मा जी से बुधिमान तो पूरे गाउं में कोई नहीं है वो तो हमारे पुराने ग्राहक हैं और हम पर पूरा विश्वास करते हैं और इसलिए हमारा हिसाब नहीं देखते और विश्वास व्यापार की बहुत बड़ी पूंजी है एक बार तूटा तो बस तूट गया आज बबलू को समझ आया कि विश्वास है तो व्यापार है